हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज की वीडियो में बात करने वाले हैं top five best looking bike के बारे में, जो कि आपको एटी थाउजेंड के अंदर देखने को मिल जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। Honda Livo, इस बाइक का डिज़ाइन आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। बात कर लेते हैं इसके फ्रंट में, तो यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी हेडलाइट का डिज़ाइन देखने को मिल जाता है और साथ ही इसके टैंक के ऊपर दोनों साइड में काउल देखने को मिल जाते हैं, टैंक काउल, जिनके ऊपर आपको होंडा का थ्री में लोगो देखने को मिल जाता है, जो कि देखने में काफ़ी शानदार दिखाई देता है। साथ ही इस बाइक में आपको डिस्क वेरिएंट भी आता है, जिसमें आपको फ्रंट में 240 एम एम की डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाती है। ये वेरिएंट आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। इंजन की बात करें तो इस बाइक में आपको 110 सीसी का इंजन देखने को मिल जाता है, जो कि BS6 compliant engine है। और यहाँ पर आपको पावर मिलती है eight point seven nine P S की और टॉर्क मिलती है इसमें nine point three zero N M की। टायर साइज की बात करें तो इस बाइक में फ्रंट में और रियर में eighty by hundred eighteen inch के ट्यूबलेस टायर आते हैं और इस बाइक में नौ लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिल जाता है। कर्व वेट इस बाइक का 115 किलोग्राम देखने को मिल जाता है और ग्राउंड क्लियरेंस इस बाइक में 163 mm का देखने को मिल जाता है। बाइक के प्राइसिंग की बात करें तो 69,000 से लेकर 73,000 तक इस बाइक की प्राइस आपको देखने को मिल जाती है। Hero glamour कंपनी ने हाल ही में इस बाइक में एक नया वेरिएंट पेश किया है ग्लैमर X-tec नाम से। काफ़ी शानदार अपडेट मिले हैं इस बाइक को। यहाँ पर आपको फ्रंट में और रियर में एलईडी सेटअप देखने को मिल जाते हैं। फ्रंट में इसकी हेडलाइट एलईडी कर दी गई है, जिससे कि देखने में ये बाइक काफ़ी शानदार दिखाई देती है। और टेल लाइट इसमें आपको एलईडी में देखने को मिल जाती है, जो कि स्टैंडर्ड वेरिएंट से देखने में काफ़ी शानदार दिखाई देती है। फीचर्स की बात कर लेते हैं तो इस बाइक में आपको 125 सीसी का इंजन देखने को मिल जाता है, जिसमें कि आपको 10.87 पीएस की पावर देखने को मिल जाती है और टॉर्क इसमें आपको 10.6 न्यूटन मीटर का देखने को मिल जाता है। 125 सीसी का इंजन होने के बावजूद भी आपको इस बाइक में काफ़ी अच्छी माइलेज देखने को मिल जाती है। लगभग आपको 50 से 60 की माइलेज इस बाइक में आसानी से देखने को मिल जाएगी। इस बाइक में डिजिटल मीटर कंसोल देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको काफ़ी कुछ इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाती है। साथ ही इस बाइक में आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी देखने को मिल जाती है इसके मीटर कंसोल में, और साथ ही गियर पोजीशन इंडिकेटर भी इसके मीटर कंसोल में देखने को मिल जाता है। फुली लोडेड फीचर्स के साथ आता है इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, क्योंकि इसमें आपको काफ़ी कुछ फीचर्स देखने को मिल जाते हैं और इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर फुली डिजिटल देखने को मिल जाता है। इस बाइक में टेन लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिल जाता है और साथ ही यहाँ पर ग्राउंड क्लियरेंस इसमें वन एट्टी एम एम का देखने को मिल जाता है। कर्व वेट इस बाइक का वन ट्वेंटी टू के जी देखने को मिल जाता है। इस बाइक में अगर आप डिस्क लेते हैं, डिस्क वेरिएंट लेते हैं, तो वहाँ पर आपको टू फोर्टी एम एम की डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाती है फ्रंट में, और रियर में आपको वन थर्टी एम एम का ड्रम ब्रेक देखने को मिल जाता है। और अगर आप ड्रम वेरिएंट लेते हैं तो यहाँ पर आपको फ्रंट में और रियर में वन थर्टी एम एम का ड्रम ब्रेक देखने को मिलेगा। टायर साइज की बात करें यहाँ पर फ्रंट में आपको एट्टी बाई हंड्रेड का और रियर में हंड्रेड बाई एट्टी का एटीन इंच के ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाते हैं। प्राइस की बात कर लेते हैं तो ग्लैमर 125 की प्राइसिंग स्टार्ट होती है seventy three thousand nine hundred से और इसके top variant Xtec disc variant की कीमत जाती है एट्टी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक।
TVS Star City Plus BS six bike. अगर आप कोई 110 सीसी बाइक लेना चाहते हैं तो टी वी एस की स्टार सिटी प्लस आपके लिए सबसे बेस्ट रहने वाली है। आइए जान लेते हैं क्यों रहने वाली है आपके लिए सबसे बेस्ट। सबसे पहले डिज़ाइन की बात करें तो फ्रंट में आपको इसमें एलईडी सेटअप देखने को मिल जाता है, जिससे कि इस बाइक का लुक काफ़ी इनहेंस देखने को मिल जाता है। 110 सीसी सेगमेंट में यही एकमात्र बाइक है जिसमें आपको काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस और काफ़ी अच्छा पिकअप देखने को मिल जाएगा, क्योंकि इस बाइक में आपको ओवर स्क्वायर इंजन देखने को मिल जाता है, जिससे कि आपको इस बाइक में काफ़ी अच्छा पिकअप देखने को मिल जाता है। इस बाइक के इंजन की बात करें, इसमें आपको 110 सीसी का इंजन देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको 8.19 पीएस की पावर और 8.7 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिल जाता है। टायर साइज़ की बात करें, इस बाइक में आपको फ्रंट में दो पचहत्तर सत्रह का और रियर में तीन सत्रह का टायर देखने को मिल जाता है और इसमें ट्यूबलेस टायर आते हैं। फ्यूल टैंक की बात कर लेते हैं तो इसमें आपको 10 लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिल जाता है। इस बाइक में आपको एक सौ बहत्तर एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस भी देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा है। इसे आप ऑफ रोड में भी ले जा सकते हैं क्योंकि काफ़ी अच्छा ग्राउंड क्लियरेंस आपको देखने को मिल जाता है। इस बाइक में 115 केजी का कर्व वेट देखने को मिल जाता है। ब्रेकिंग की बात कर लेते हैं तो इस बाइक में आपको डिस्क वेरिएंट और ड्रम वेरिएंट दोनों आते हैं। ड्रम वेरिएंट में आपको इसमें फ्रंट में 130 एम एम की ड्रम ब्रेक और रियर में 110 एम एम की ड्रम ब्रेक देखने को मिलेगी, जबकि डिस्क वेरिएंट में आपको इसमें 240 एम एम की रोटोपेडल डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाएगी फ्रंट में और रियर में आपको 110 एम एम का ड्रम ब्रेक देखने को मिलेगा। इस बाइक में डिजिटल और एनालॉग मीटर कंसोल देखने को मिल जाता है। साथ ही बाइक की प्राइसिंग की बात कर लेते हैं, इस बाइक की प्राइस आपको सिक्सटी एट थाउजेंड से लेकर सेवेंटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक देखने को मिल जाती है। Bajaj Platina one ten H gear bike segment की फर्स्ट बाइक है ये, जिसमें आपको पाँच गियर देखने को मिल जाते हैं। बाकी सभी बाइक में आपको जो एक सौ दस सीसी की आती है उनमें चार गियर ही देखने को मिलते हैं, लेकिन इस बाइक में आपको पाँच गियर देखने को मिल जाते हैं। इंजन की बात करें, इसमें आपको एक सौ पंद्रह सीसी का इंजन देखने को मिल जाता है, जिसमें कि एट पॉइंट सिक्स पी की पावर और, और nine point eight one newton metre का टॉर्क देखने को मिल जाता है। टायर साइज़ की बात करें तो यहाँ पर आपको फ्रंट में और रियर में एट्टी बाई हंड्रेड के सेवनटीन इंच के ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाते हैं और इस बाइक में आपको काफ़ी अच्छा ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको दो सौ एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाता है इस बाइक में और इलेवन लीटर का फ्यूल टैंक इस बाइक में देखने को मिल जाता है। कर्व वेट इस बाइक का आपको एक सौ बाईस के जी का देखने को मिल जाता है। अगर ब्रेकिंग की बात कर लेते हैं, यहाँ पर आपको कॉम्बी ब्रेक सिस्टम इस बाइक में देखने को मिल जाता है और साथ ही यहाँ पर फ्रंट में दो सौ चालीस एम एम की डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाती है और रियर में एक सौ दस एम एम का ड्रम ब्रेक देखने को मिल जाता है। डिज़ाइन की बात करें तो यहाँ पर आपको फ्रंट में एलईडी डीआरएल देखने को मिल जाती है इस बाइक में और हेलोजन बल्ब आता है इसके हेडलाइट में। इस बाइक की सीट आपको काफ़ी लंबी देखने को मिल जाती है, जो कि सेगमेंट फर्स्ट सीट है, इसमें काफ़ी अच्छी सीट देखने को मिल जाती है इस बाइक में और कुशनिंग भी काफ़ी अच्छी है इस सीट की। कलर की बात करें तो वन टेन एच गियर में आपको दो कलर देखने को मिल जाते हैं, रेड ब्लैक और ब्लैक ब्लू, ये दोनों कलर आते हैं इस वेरिएंट में। और इस बाइक की प्राइसिंग की बात कर लेते हैं तो इस बाइक की प्राइसिंग देखने को मिल जाती है आपको sixty three thousand three hundred.
हीरो स्प्लेंडर, इस बाइक का तो केवल नाम ही काफ़ी है, क्योंकि इस बाइक के बारे में किसी को कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही ज़्यादा बिकने वाली बाइक है ये और यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर्स इस बाइक में देखने को मिल जाते हैं। हंड्रेड सीसी सेगमेंट में आने वाली इस बाइक में आपको ninety seven point two CC का इंजन देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको eight point zero two P S की पावर और eight point zero five newton metre का टॉर्क देखने को मिल जाता है। इस बाइक का डिज़ाइन आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है और साथ ही इसमें टायर साइज़ की बात कर लेते हैं तो फ्रंट में और रियर में इसमें आपको eighty by hundred eighteen inch के ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाते हैं। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें इस बाइक में आपको वन सिक्सटी फाइव एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाता है और साथ ही इसमें नाइन पॉइंट एट एट का फ्यूल टैंक देखने को मिल जाता है। कर्व वेट की बात कर लेते हैं तो इसमें वन टेन के जी का कर्व वेट देखने को मिल जाता है। इस बाइक में फ्रंट में और रियर में ड्रम ब्रेक आते हैं। यहाँ पर कोई भी डिस्क ब्रेक का ऑप्शन नहीं आता है आपके पास। यहाँ पर आपको 130 एम एम के ड्रम ब्रेक देखने को मिल जाते हैं फ्रंट में और रियर में, और साथ ही यहाँ पर कॉम्बी ब्रेक सिस्टम इस बाइक में देखने को मिल जाता है। सौ सीसी का इंजन होने की वजह से इस बाइक में आपको काफ़ी अच्छा माइलेज देखने को मिल जाएगा। इस बाइक में आपको पैंसठ से सत्तर का माइलेज आसानी से देखने को मिल जाएगा और अगर आप अच्छी तरह से राइड करते हैं तो इसमें आपको सेवेंटी से एट्टी तक का माइलेज भी देखने को मिल जाता है। बाइक के प्राइसिंग की बात कर लेते हैं तो इस बाइक की प्राइस आपको sixty three thousand eight hundred से लेकर sixty eight thousand nine hundred तक देखने को मिल जाती है। तो यही थी वो पांच बेस्ट लुकिंग बाइक जो कि आपको एट्टी थाउजेंड के अंदर देखने को मिल जाती है। इनमें से आपको कौन सी बाइक अच्छी लगी है कमेंट करके ज़रूर बताएं। और ये जो प्राइसिंग है ये एक शोरूम प्राइस है और ऑन रोड प्राइस अलग अलग स्टेट में अलग अलग होती है, तो आप अपने नज़दीकी शोरूम पर ज़रूर संपर्क करें कि वहाँ पर आपको इसकी ऑन रोड प्राइस क्या देखने को मिल जाती है। वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें और नए नए वीडियोस देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।